Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे Mac Q10 Plus के बारे में और जानेंगे उसके बेसिक यूज के बारे में, daily dose, side effects, warning and contraindications की डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर के अंदर। जानेंगे कि ये मेडिकेशन किस तरह से लो स्पर्म काउंट के ट्रीटमेंट में यूज़ की जाती है। साथ ही जानेंगे कि ये मेडिकेशन किस तरह से स्टेमिना बढ़ाने के लिए हेल्पफुल है और कैसे ये स्पर्म काउंट को इंक्रीज करता है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, दवाइयों के basic use, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के मोबाइल ऐप के ऊपर। Android user Android app download करें, iPhone यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। अब आप हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन की, जहाँ पे आप अलग-अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छे से हिंदी में एक्सप्लेन किया हुआ देख पाएंगे, वो भी काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें सेकंड चैनल के जिसका नाम है Hollywood to Hindi explain. Link आपको description box as well as comment box के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझते हैं Mac Q10 Plus के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स के कैटेगरी के अंदर इंक्लूड करते हैं, because यहाँ पे आप उसका ये लेबल देखो तो लिखा है कि एल आर्जिनिन उसके अंदर प्रेजेंट है, एल कार्निटिन करके है प्रेजेंट, यूबिक्विनॉल है, लाइकोपिन है, फॉलिक एसिड और नेचुरल एक्सट्रैक्ट जो है वो ये 10 ग्राम जितने पाउडर के अंदर ऐड किया गया है कि जिसके कारण उसको हम कह सकते हैं कि उसके अंदर विटामिन्स भी है, न्यूट्रिशंस की भी है, कि जो स्पेशली मेल इनफर्टिलिटी और लो स्पर्म काउंट्स के इलाज में यूज़ की जाती है। तो पुरुषों के अंदर जो बांझपन का जो प्रॉब्लम होता है कि स्पेशली स्पर्म काउंट जो है वो बहुत ही कम होते हैं, तो उसको इंक्रीज करने के लिए मेल इनफर्टिलिटी के जो सिम्टम्स होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए स्पेशली ये Mac Q10 Plus जो है वो यूज़ किया जाता है। तो उसका जो 10 ग्राम जो पाउडर होता है उसके अंदर कौन से इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो आप समझते हैं। तो उसके अंदर फॉलिक एसिड रहता है और 400 माइक्रोग्राम जितना, यूबिक्विनॉल रहेगा 200 माइक्रोग्राम जितना, एल आर्जिनिन है और 3000 मिलीग्राम जितना, लीवोकार्निटिन करके उसके अंदर प्रेजेंट है 500 मिलीग्राम, लाइकोपिन है 5 M G, pink, pine bark यहाँ पे एक्सट्रैक्ट है और 75 मिलीग्राम जितना। फिर ट्रिब्युलस टेरेस्ट्रिस की जिसको हम गोक्सुरा कहते हैं कि वो भी 600 मिलीग्राम इसके अंदर प्रेजेंट है, और विधानिया सोमनीफेरा का जो एक्सट्रैक्ट 500 मिलीग्राम जितना ये मेडिकेशन के अंदर जो है वो अवेलेबल है।
तो अब आप समझिए जो स्पर्म काउंट जो कम होता है उसके इलाज में ये जो मेडिकेशन दी जाती है, तो सबसे पहले आपको स्पर्म एनालिसिस पता होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो माइक्रोस्कोपिक स्टडी देखो तो ये वाला जो नीचे का जो डायग्राम है वो दिखाता है कि स्पर्म काउंट जो है वो बहुत ही कम है। तो कम low count, sperm count low कब होता है, कम कब होता है, तो वो तब कहा जाता है कि जब 15 मिलियन या फिर उससे कम हो तो स्पर्म काउंट्स लो है ऐसा कहा जाता है। और जब आप नॉर्मल स्पर्म काउंट चेक करो तो वो 15 मिलियन पर एमएल से जो है वो ज़्यादा होते हैं कि 15 मिलियन या फिर उससे भी ज़्यादा स्पर्म्स होते हैं 1 एमएल जितने सीमेन के अंदर, तो उसको नॉर्मल वैल्यू कही जाती है। फिर दूसरी ये बात आती है उसकी मोटिलिटी की, तो वो 40% या फिर उससे ज़्यादा होनी चाहिए और प्रोग्रेसिव मोटिलिटी होनी चाहिए 32% और मोर की। जैसे जो प्रपोर्शन होता है sperm swimming in one direction की, यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख रहे हैं कि जैसे मछलियाँ पानी के अंदर तैर रही उसी तरह से जो स्पर्म्स जो स्विम करते हैं तो उसकी मोटिलिटी जो है वो प्रॉपर होनी चाहिए। तो उसी के कारण ये जो मेडिकेशन है वो यूज़ की जाती है स्पेशली मेल इनफर्टिलिटी के ट्रीटमेंट में, कि जो ये स्पर्म का जो काउंट होता है वो इंक्रीज करने में जो है वो हेल्प करता है। साथों साथ उनकी जो ये मोटिलिटी है कि उनकी जो मूवमेंट है, ये स्विमिंग कैपेसिटी है और एक ही डायरेक्शन में ये जो मूवमेंट करते हैं तो उसको एनहांस करने के लिए भी ये मेडिकेशन यूज़फुल साबित होती है। स्पर्म की जो क्वांटिटी होती है वो ये एनहांस करता है। फिर जो बॉडी के अंदर आपकी वीकनेस है कि अगर आपका स्टेमिना कम हो जाता है, वीकनेस हो जाती है, थकान हो जाती है, तो उसको ये इम्प्रूव करता है, आपकी इम्यूनिटी इन्हांस करता है और साथ ही साथ जो स्ट्रेस लेवल जो होता है बॉडी का वो भी जो है वो और रिड्यूस करता है। तो ये सब जो स्पेशल जो मेल इनफर्टिलिटी के जो कुछ सिम्टम्स होते हैं उसको ठीक करने के लिए स्पेशली ये Mac Q10 Plus के जो ये पाउडर है वो यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि जो प्रॉब्लम होता है कि आपके जो स्पर्म्स है वो काउंट काफ़ी कम है, तो ये मेडिकेशन स्पर्म काउंट को बढ़ाने में साथों साथ जो आपका हेल्दीनेस आपके अंदर होनी चाहिए, आपके अंदर जो कुछ स्टेमिना होना चाहिए, तो स्टेमिना बढ़ाने के लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो हेल्पफुल साबित होती है। तो आप कैसे काम करता है वो आप समझिए। तो उसके अंदर कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट है जैसे कि यूबिक्विनॉल। तो यहाँ पे आप जो ये यूबिक्विनॉल लिखा हुआ देख रहे हैं तो यूबिक्विनॉल एक टाइप का एंटीऑक्सीडेंट है। अब एंटीऑक्सीडेंट्स क्या करते हैं कि हमारी बॉडी के अंदर जो कुछ सेल होते हैं वो कुछ प्रोसेसेस के कारण जो है वो डैमेज होते हैं। तो यूबिक्विनॉल जो प्रिवेंट करता है सेल डैमेज हमारी बॉडी के अंदर के, जिससे जो सेल का जो डैमेज है वो रिड्यूस हो जाता है और इससे स्पर्म काउंट जो है वो इंक्रीज होता है, because sperms भी एक टाइप के सेल ही है और वो समझो कि डैमेज हो जाने के कारण उनकी क्वांटिटी कम हो जा रही है, उनकी मोटिलिटी कम हो रही है।
और उनकी संख्या भी कम हो रही है तो यूबिक्विनॉल जो है वो इसमें बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करता है कि जो as a coenzyme Q ten इसके अंदर काम करता है। फिर दूसरा है एल आर्जिनिन कि यहाँ पे आप देखो एल आर्जिनिन करके एक इंग्रेडिएंट है कि वो एक एमिनो एसिड है और ये एमिनो एसिड क्या करता है, ट्रीट करता है हार्ट डिसीजेस, कि अगर आपको हार्ट रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो उसको भी ठीक करता है। फिर ब्लड फ्लो जो है वो ये मेडिकेशन इंक्रीज करवाता है और और साथ में जो कोरोनरी आर्टरीज के और जो ब्लड फ्लो होता है उसको भी एनहांस करना करवाने में एल आर्जिनिन हेल्प करता है कि जिससे क्या होता है कि आपका जो है वो बॉडी के अंदर एनर्जी बनी रहती है, साथ ही साथ स्टेमिना भी मेंटेन रहता है और ब्लड फ्लो जो जब बॉडी के अंदर प्रॉपर होता है तो दूसरे कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी नहीं आते हैं। फिर जो दूसरा इंग्रेडिएंट है लाइकोपिन है, तो लाइकोपिन भी एंटीऑक्सीडेंट के तौर पे काम करता है और प्रिवेंट करवाता है आपका सेल डैमेज। फिर एल कार्निटिन जो है उसके अंदर वो एक एमिनो एसिड है, तो ये एमिनो एसिड क्या करता है, बॉडी को एक हेल्प करता है टू प्रोड्यूस एनर्जी। अब देखिए कि आपके शरीर के अंदर एनर्जी जब तैयार होती है, एनर्जी प्रोड्यूस होती है, तो वो क्या करेगी, आपका स्टेमिना बढ़ाएगी। तो एल कार्निटिन जो स्पेशली जो इसके अंदर प्रेजेंट है, तो एल कार्निटिन आपका स्टेमिना स्टेमिना एनहांस करने में जो है वो स्पेशली हेल्प करता है, बिकॉज ये एनर्जी प्रोडक्शन करवाता है बॉडी के अंदर। और साथों साथ ये एक इम्पोर्टेंट है एल कार्निटिन हार्ट, ब्रेन और मसल्स की अच्छी मूवमेंट के लिए। आगे देखिए कुछ दूसरे इंग्रेडिएंट जैसे कि फॉलिक एसिड है, तो फॉलिक एसिड बी नाइन करके है और विटामिन, तो विटामिन बी नाइन का जो काम है हमारी बॉडी के अंदर, तो जो हेल्दी न्यू सेल्स बनाने में वो हेल्प करता है, स्पेशली जो हमारे ब्लड सेल के फॉर्मेशन में भी ये हेल्प करता है। और जो गोक्सुरा उसके अंदर प्रेजेंट है, तो गोक्सुरा का जो काम होता है कि आपका लिबिडो जो है वो ये बूस्ट करता है, स्पेशली कि बूस्ट योर लिबिडो और मेल इनफर्टिलिटी में भी वो हेल्प करता है, वो भी एक एंटीऑक्सीडेंट है। तो स्पेशली आप देखें तो इसमें ऐसे इंग्रेडिएंट्स का कॉम्बिनेशन बड़ा यूज़ किया गया है कि जो एक तो सेल जो है वो उनके फॉर्मेशन को इंक्रीज करवाता है, तो उसी तरह से स्पर्म सेल भी इंक्रीज हो गए तो आपका स्पर्म काउंट बढ़ जाएगा, साथ ही आपका जो लिबिडो है उसको इंक्रीज करवाता है, स्पर्म की मोटिलिटी हेल्प कराता है, साथ ही ये स्टेमिना बढ़ाता है। तो जब आप ये मेडिकेशंस लेते हैं, जो मेल इनफर्टिलिटी की जो प्रॉब्लम्स होती है वो दूर होती है। तो उसको लेने के आप डायरेक्शन देखें तो यहाँ पे जो आपके पास ये सचेट है उसको जो है वो आप कट करते हैं और स्पेशली उसके लिए आपको पानी लेना होता है, हंड्रेड मिलीग्राम जितना, हंड्रेड एम एल जितना पानी लेना पड़ता है आपको, सौ एम एल जितना पानी ले लीजिए और फिर ये जो पाउडर है आपको उसके अंदर ऐड करना होता है और फिर स्पून की मदद से उसको अच्छे से जो है वो मिक्स कर दें और फिर तुरंत आपको इमीडिएटली पी लेना है, तुरंत ही जैसे ही आप इसके अंदर मिक्स करते हैं और स्टर करने के बाद उसको मिक्स करने के बाद तुरंत जो है वो आपको लेना है और कितने दिनों तक लेना है, कितनी क्वांटिटी में लेना है, वो आपके स्पर्म काउंट के ऊपर डिपेंड है। तो जब भी आप स्पर्म काउंट का टेस्ट करवाते हैं और आपके जो डॉक्टर जिस तरह से सजेशंस देते हैं उस तरह से आप जो ले सकते हैं। कुछ लोगों को और डेली लेने की भी एडवाइस दी जाती है कि अगर उनका स्पर्म काउंट बहुत कम है। कुछ लोगों को वीक में दो बार भी लेना होता है, वीक में टू बार दो टाइम, या फिर कुछ लोग जो है वो वंस अ वीक भी लेते हैं। तो डिपेंड करता है कि आपका स्पर्म काउंट कितना है, स्पर्म क्वालिटीज़ कितनी है, तो उसके बेसिस के ऊपर ये मेडिकेशंस दी जाती हैं। अब उसके कुछ Side effects की हम स्टडी करें तो अगर कोई पर्सन उसको हाई Dose में Use कर लेता है तो कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, जैसे कि आपको पेट में दर्द हो सकता है, स्टमक अपसेट होना, नोजिया मतलब कि आपको उल्टी जैसा होना और फिर उल्टी हो सकती है, डायरिया हो सकती है अगर आप काफ़ी हाई Dose में उसको Use कर लेते हैं, डिजीनेस मतलब कि नींद जैसा आना और सर दर्द जैसा भी आप फील कर सकते हैं, या फिर स्टमक अपसेट, हार्ट बर्न जैसे भी प्रॉब्लम हो सकती है। अगर काफ़ी हाई Dose में लेते हैं तो आपकी भूख कम हो जाएगी, लॉस ऑफ एपेटाइट जैसे सिम्टम्स, एनोरेक्सिया जिसको हम कहते हैं, हार्ट बर्न मतलब कि सीने में जलन होना, और लीवर एंजाइम्स जो आपके इंक्रीज हो सकते हैं, ब्लड प्रेशर ये मेडिकेशन जो वो रिड्यूस करवा सकती है, गैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट आपको होगा कि चाहे इसोफेगस हो, स्टमक हो या फिर इंटेस्टाइन्स का रीजन, और स्किन के ऊपर कुछ लोगों को रैशेज होते हैं उसकी एलर्जी के कारण। तो अगर आपको एलर्जी है तो ही ये रैशेज होंगे, वरना एलर्जी नहीं होगी तो रैशेज नहीं होंगे। तब उसके कुछ Warnings देख लेते हैं तो प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ Use करें। अगर किसी को लीवर प्रॉब्लम है, किसी को हार्ट की बीमारी है, किडनी फेल है, या फिर उसके गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के चाहे इसोफेगस के अंदर या फिर स्टमक के अंदर या फिर डिओडिनल के अंदर अल्सर है। और पांचवी कि अगर आपको कोई एलर्जी है इसके अंदर Use किए किसी भी इंग्रेडिएंट की आपको एलर्जी है तो भी ये मेडिकेशन को Use ना करें। तो पेशेंट काउंसलिंग के दौरान ज़रूर से डिस्कस करें कि अगर आपको कोई लीवर प्रॉब्लम है, हार्ट की बीमारी है, किडनी का प्रॉब्लम है, और ज़रूर से पेशेंट काउंसलिंग के दौरान ये जो है आपको बताना चाहिए। फिर अब उसके ड्रग इंटरेक्शंस देखते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि Mac Q10 Plus आप कब Use ना करें या फिर उसके साथ कौन से मेडिसिन ना लें। तो एक एंटीकोएगुलेंट की जो वारफेरिन होता है, वारफेरिन के साथ कभी भी इसका कॉम्बिनेशन ना बनाए कि वारफेरिन प्लस ये जो है वो आपको कभी भी कंबाइन नहीं करना है। फिर अगर एंटी कैंसर ले रहे हैं तो anti cancer plus Mac Q10 Plus avoid करना है, या फिर ब्लड प्रेशर के आप मेडिकेशंस ले रहे हैं तो उसके साथ भी ये कॉम्बिनेशन अवॉइड करना है। जैसे कि आप कैप्टोप्रिल ले रहे हैं, एनालेप्रिल, लॉसार्टन, एम्लोडिपिन, कोई भी आप ले रहे हैं मेडिकेशन ब्लड प्रेशर कम करने वाली, तो ये सब कुछ सावधानियां रखनी है कि जब आप उसको यूज़ करते हैं। तो हमारे सेकंड चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें जिसका नाम है Hollywood to Hindi explain. Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, dose, side effect, warning and contraindications एक साल तक, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में सरल भाषा में सीखे PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशंस के ऊपर। Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, या फिर 9016312020 पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और डाउनलोड करें PHARMAROCKS का app. Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.